दोस्तों, आपने किताबों में पढ़ा होगा या फिर टीवी में देखा होगा कि बर्फीले इलाके के लोग बर्फ से Igloo बनाकर उसमें कैसे रहते हैं। ये Igloo उन्हें खराब मौसम से तो बचाते ही हैं, साथ ही उन्हें गर्म भी रखते हैं। ऐसे में क्या आपके मन में ये सवाल आया है कि Igloo पूरा बर्फ से बनता है लेकिन ये फिर भी अंदर से गर्म कैसे हो सकता है? अगर हाँ तो दोस्तों बता दूं, ये बात बिल्कुल सही है कि Igloo बर्फ से बनते हैं। बर्फ एक ईंट की इंसुलेटर होती है। इसमें होता क्या है, जो भी ईंट Igloo के अंदर प्रोड्यूस होती है वो अंदर ही ट्रैप्ड रहती है और हवा को बाहर के मुकाबले गर्म रखती है। इसके अलावा एक Igloo की बनावट उसके सही से काम करने के लिए भी बेहद महत्वपूर्ण होती है। Igloo का दरवाजा हमेशा नीचे की तरफ रखा जाता है और यह आपको पहुंचाता है Igloo के निचले हिस्से। बल्कि दोस्तों सोने के लिए इस हिस्से का नहीं बल्कि एक ऊंचे हिस्से का इस्तेमाल किया जाता है। वो इसीलिए क्योंकि गर्म हवा हल्की होती है और वो Igloo के ऊपरी हिस्से में इकट्ठी होती रहती है और बाहर से आने वाली ठंडी हवा Igloo के निचले हिस्से में ही पहुंच पाती है। ऑप्टिक के नेटिव्स जो Igloo बनाते हैं उनमें तो आप आग भी जला सकते हैं। साथ ही दोस्तों इसके अलावा बता दूं कि एक Igloo इतना भी कंफर्टेबल नहीं होता कि जिसमें आप टी शर्ट पहन के घूम सकें। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि एक Igloo और बाहर के तापमान में 15 से 20 डिग्री सेल्सियस का फर्क होता है। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी। और वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया यार।